दिर स्टुडेंट। आज मैं आपको कल मैंने कल फर्स्ट वीडियो में कल में आपको माय बॉडि जो क्लास फॉष्ट का सेकंड चैप्टर से के बाताया थे मैंने यह बताया था कि हमारी बॉड़ी एक amazing मुझी दो मैंने उसके parts के बारे में describe किया था कल आपको ठीक है उसके parts बताये थे और मैंने hands के बारे में बताया था कल तक कल मैंने first video में अपना इतना पेरा complete किया था चलिए अब हम अपना next पेरा देखते हैं यहाँ पे we have two legs हमारे दो पेर होते हैं we use our legs for walking, running and jogging हम अपने पेरों का use walking चलने के लिए दोडने के लिए और धीरे धीरे चलने के लिए करते हैं we also use our legs in cycling and playing and doing many other tasks हम अपने पेरों का use cycle चलने के लिए खेलने के लिए और बहुत सारे अलग-अलग टास्क होते हैं जैसे कि दोडना कहीं पे कूदना, skating करना इन सारे चीजों के लिए भी हम अपने पेरों का use करते हैं चलिए इन पेरों के मतलब इस texture's के माध्यम से देख सकती है, जैसे कि यह पेए लड़की है जू अपने पेरों के पंजे के माध्यम से चले रही है यहां पर ये बच्चा हे जो स्केटिंग कर रहाए पैरों की मदद से और यहां पर भी एक यै fascinating child दिखाया गया जो अपने पैरों की मददसे ball कर रहा तो इस तरीके से हम अपने पैरों का यू जो पैर होते हैं वो हमारी बहुत Kap ü Okay德 करते हैं बहुत ज्यादा Eyes, nose, tongue, ears, skin ये हमारी किस प्रकार मदद करते हैं Our ear हमारे जो ear होते हैं वो हमें help करते हैं Eyes to hear sound किसी भी तरह की आवाज को सुनने के लिए ठीक है, we have two ears और हमारे दो कान होते हैं Next है हमारा eyes Our eyes help us to sing हमारी आखे किसी भी चीज को या किसी भी object को देखने के लिए मदद करती है We see all the things in the world with the help of our eyes इस दुनिया में जतनी भी चीजें हैं ठीक है, वो हम किस की मदद से देखते हैं अपनी आपों की मदद से देखते हैं We have two eyes और हमारे दो आखे होती हैं Our nose help us in smelling जो हमारी नाप के वो सूने में मदद करती है किसी भी तरह की चीज हो वो हमें smelling से पता चल जा जाती है कि किसी अच्छी चीज की खुश्पू है या किसी बेकाड चीज की cheers की smell आरी है और we enjoy the smell of a flower with the help of our nose हम खुश्बू मतलब फूलों की खुश्बू का आनंद लेते हैं अब वो किसकी मदस से लेते हैं अपनी नोस की मदस से वी हैब वन नोस और हमारी एक नाग होती है अब टंग टंग मींस क्या होती है जीब अब टंग help us to taste food जो हमारी टंग होती है वो खाने को टेस्ट करने में हमारी मदद करती है अब कैसे करती है जो हम अपनी जीब पे खटा मीठा नमकीन इस तरह का कैसा भी food रखते हैं तो हमें पता चलता है कि उसका टेस्ट कैसा है कोई मीठा है कोई खटा है कोई नमकीन है तो यह जो टेस्टिंग जो करना होता है फूड का वो कौन सा हमारा बोडी पार्ट्स जो बोडी पार्ट्स है वो कौन सा हमें बताता है तो वो टंग है टंग की मदब से हम लोग food को टेस्ट करते हैं We have one tongue और हमारी एक ही जीव होती है Our skin helps us touch and feel things जो हमारी तुच्छा होती है वो हमें किसी भी चीज का touch feel करवाती है We feel hot and cold with our skin जैसे हम feel करते हैं ठंडा गरम और यह किसी मदद से करते हैं अपनी तुचा की मदद से करते हैं जैसे कि आपने देखा होगा कि हम काम कर रहे होगा हमारे पास कुछ हमारी skin पर कुछ थंडी थी जाके गिर गई है तो हमें तुरंत पता चल जाता है कि बहुत ठंडी है जैसे कि हम लोग विन्टर के टाइम का एक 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 आग्जामपल लेते हैं ठंडियों में क्या होता है पानी सा बहुत डर्ड़ता है ना पानी बहुत ठंड़ा होता है लेकिन जैसे हम पानी को ठच करते हैं तुरंध पता छल जाता है कि पानी घरम है और तरिके से हम अपनी बॉडी के जैसे की मसीन के हर पार्स इंपोर्टेंट होते हैं आई नोज फिंगर टंग है ना इयर हैर हमें उन सब की टेक केर करनी चाहिए देख रेक करनी चाहिए दे यार लाइक आवर बेस्ट फ्रेंड होते हैं अगर हमारे अगर यह नहीं होंगे तो हमारी है ना ठीक प्रकार से नहीं गुजरेगी यह जो हमारे बॉडी पार्स होते हैं यह सबसे ज्यादा हमारे बेस्ट ट्रेंड होते हैं यह चैप्टर आपका यहीं पर कंप्लीट हुआ मैं इसकी आपको एक्सराइस करवाओंगी वह आपको मुझे कॉपी में करके और स्कूल म भिजवानी है थैंक यू